दा कपल शर्मा शो सीजन टू के दूसरे एपिसोड ने एक बार फ़र से टीबी पर तहल का मचा दिया है कपल ने एक बार फ़र से प्रूफ कर दिया कि अभी उनसे बड़ा कॉमेडियन कोई नहीं है दा कपल शर्मा शो के दूसरे एपिसोड में भी सिंबा की स्टारकास्टी गेस्ट रही पूरे शो में रणवीर कपू ने दीपका पादुकोन का नाम लेकर कपल को बहुत छेड़ा रणवीर ने एक किस्सा शेयर करते हुए बताया कि जब कपल मेरे और दीपका की रेशेप्शन पार्टी में आये थे तो मैंने कपल से कहा था कि देख कपू मैं तेरी दीपू को ले गया लेकिन फिलाल इस एपिसोड की रोनक बनी सारा अली खान शो में कपल ने जब सारा को रोयल फैमिली का कहकर इंटर्ड्यूस किया तब रोहिश शेटी ने सारा की पोल खोल दी रोहिश शेटी ने एक किस्ता शेयर करते हुए कहा कि बहुत बड़े एक्टर की बेटी होते हुए भी सारा ने मुझसे हाँ जोड़ कर काम मांगा था वहें रणवीर सिंग ने कहा कि सारा मेरे पास हैदराबाद में काम मांगना आई थी रोहिशेटी ने भी सारा के कई राज खोले लेकिन मज़ा तब आया जब रनबीर ने सारा से टॉप क्लास एक्टरिस की एक्टिंग करने को खा इसके बाद सारा ने जो एक्सप्रेशन्स दिये उससे लोग हस्ते हस्ते लोट पोट हो गए फिलहाल कपिल के पहले दोनों शुरुवाती शो को तो दर्शकों का अच्छा प्यार मिल रहा है लेकिन कपिल के एनरजी अभी थोड़ी सी कम लग रही है इसके पीछे की वज़ा शायद उनका लंबे वक्त से टीवी से गायव रहना हो सकता है लेकिन दर्शकों को कपिल पर पूरा भरोसा है फिलहाल आपको कपिल का दूसरा एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताईए टेलिवीजन और बॉलिवुट से जुड़ी ऐसी ही खबरों के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजिए